नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी के बिहार के सबसे बड़े न्यूज चैनल में। इस वक्त की सबसे बड़ी breaking news, यहां आपको बता दें आरजेडी ने संपूर्ण बहुमत के साथ अपनी सरकार बनाने की दावे को किया पेश। आपको बता दें तेजस्वी यादव को इस दिन को बनाया जाएगा सीएम, इसको लेकर बेहद बड़ी खबर आ रही है। तो आपको पांच मिनट के अंदर बताएंगे कि राष्ट्रीय जनता दल यानी आरजेडी तेजस्वी यादव को किस दिन को सीएम पद की शपथ दिलाएगी, तो बेहद बड़ा खबर। साथ ही साथ आपको बता दें कि बीजेपी ने नीतीश कुमार पर उछाला सवाल, कहा कि नीतीश कुमार के शासन में और कार्यकाल में बिहार में लगातार लूट हत्या है और अपहरण क्यों नहीं रुक पा रहा, इसको लेकर भी बेहद बड़ा सवाल है। और बीजेपी ने नीतीश कुमार से ही यह बेहद बड़ा सवाल पूछा है, यानी बीजेपी की बदनामी अब नहीं होगी। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि तेज प्रताप यादव ने एक बार फिर से बिहार के गरीबों के लिए कंबल वितरण किया। साथ ही साथ जी आपको बता दें कि लोगों के लिए भोजन का आयोजन किया। यह बेहद बड़ा खबर है जो पांच मिनट के अंदर आपको विस्तार से बताया जाएगा। नीतीश कुमार ने साफ तौर पर इस्तीफे की मांग कर रहे आम जनता को दिया बड़ा जवाब, कहा कि बहुत जल्दी जी आपको बता दें कि इस्तीफा दे देंगे। इसको लेकर भी बेहद बड़ी खबर आ रही है कि नीतीश कुमार अपनी इस्तीफा कब देने वाले हैं, सीएम पद से कब हटेंगे। साथ ही साथ बिहार में दुष्कर्मों को नहीं रोक पा रही है बिहार पुलिस, इसको लेकर भी बेहद बड़ी खबर। जी हां, बिहार में एक बार फिर से दर्दनाक मामला सामने आया है और महिला के साथ दुष्कर्म किया, उसके बच्ची के साथ दुष्कर्म किया, यह बेहद बड़ा खबर है। साथ ही साथ आपको बता दें कि किसानों का आंदोलन बिहार में भी होगा। तीस जनवरी को नीतीश कुमार के जी हां भवन के सामने kisan andolan करेंगे, तेजस्वी यादव होंगे साथ। इसको लेकर के भी बेहद बड़ी खबर आ रही है जो पांच मिनट के अंदर विस्तार से बताया जाएगा। साथ ही साथ संपूर्ण शराबबंदी के अंदर बिहार में एक बार कई करोड़ का शराब पकड़ा गया है और इसको लेकर के भी बेहद बड़ी खबर आ रही है जो आपको मात्र पांच मिनट के अंदर विस्तार से बताया जाएगा कि बिहार के किन किन जिलों में शराब की भारी खेप पकड़ी गई। तो सभी खबरों को एक एक कर विस्तार से बताएं, उससे पहले वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप भी चाहते हैं आपके गांव और आपके मोहल्ले की खबरों को जानना तो गांव का नाम कमेंट करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। आइए इस वक्त की सबसे बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। आरजेडी ने साफ तौर पर दावा किया है कि खिचड़ी यानी यानी मकर संक्रांति के बीत जाने के बाद में अपने शुभ कार्यों को किया जाएगा और आरजेडी अपनी संपूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने की पूरी तैयारी कंप्लीट कर ली है, ऐसा आरजेडी के कार्यकर्ताओं की ओर से खबरें आ रही हैं। वहीं तेजस्वी यादव को सीएम पद की शपथ दिलाई जा सकती है क्योंकि नीतीश कुमार अपने सीएम पद से इस्तीफा दे सकते हैं, जिसके बाद में बीजेपी और जेडीयू अलग-अलग हो जाएंगे और बिहार में सबसे बड़ी पार्टी जो है यानी आरजेडी जो है अपनी संपूर्ण बहुमत के साथ राज्यपाल के पास पहुंचकर अपनी सरकार को कायम कर लेगी। यानी सत्ताधारियों को एक बार फिर से सत्ता पलटने की मौका मिल गया है और आरजेडी ने साफ तौर पे सरकार पर निशाना साधा और कहा कि नीतीश कुमार को बिहार में कुर्सी पर बैठने का कोई हक नहीं है, इसलिए वो तुरंत के तुरंत बिहार से इस्तीफा देकर कहीं घूमने चले जाएं, क्योंकि केंद्र की राजनीति की अब उनके लायक रह गई है। बिहार की राजनीति तो उनके लायक नहीं है, क्योंकि वो थक चुके हैं, हार चुके हैं और उनसे बिहार की सत्ता संभलने वाली नहीं है। ये बेहद बड़ा सवाल आरजेडी के बड़े नेता तेजस्वी यादव ने कहा है। तेजस्वी यादव ने साफ तौर पर यह भी बयान दिया था कि बीजेपी जिस तरीके से आरजेडी को विलय करने की बात कर रही है, ये तो सपना अपने पास ही रखे, क्योंकि आरजेडी विलय तो नहीं हो पाएगी, लेकिन बीजेपी बहुत जल्दी टूटकर शामिल हो जाएगी आरजेडी के अंदर, क्योंकि आरजेडी के युवाओं का क्रेज और आरजेडी जिस तरीके से बिहार की सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, इससे कहीं ना कहीं विधायक उनके साथ है। और बेहद जल्दी आरजेडी ने दावा किया कि उनकी सरकार आ रही है। 2021 उनके लिए बेहद बड़ा शुभ माना जाएगा, क्योंकि तेजस्वी यादव एक तरफ सीएम बनेंगे तो बिहार में खुशहालियां आएंगी और गरीबों को जी हाँ पलायन से रुकना पड़ेगा, गरीबों के खातों में पैसे जाएंगे और युवाओं के हाथों में सीधे रोजगार मिलेगा। तो बेहद बड़ा सवाल तेजस्वी यादव की ओर से कार्य को पूरा करने के लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। तो बेहद बड़ा खबर है आरजेडी की ओर से निकल के आ रहा। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। जी आपको बता दें कि बिहार के डबल इंजन सरकार के अंदर दुष्कर्मों का लगातार सिलसिला जारी है। मधुबनी हो, मुजफ्फरपुर हो, सीवान हो, छपरा हो, गोपालगंज हो, पटना हो, गया हो या फिर किसी भी बिहार के कोई भी कोना हो, बचने वाला नहीं है। रोज अखबार के पन्नों में और न्यूजों में आप तो खबरें सुनते ही होंगे कि एक बार दुष्कर्म हुआ, लेकिन आज का यह खबर आपको शर्मसार कर देगा, क्योंकि बिहार में कुछ ऐसा ही हुआ है। जी हाँ, आपको बता दें कि युवती के साथ दुष्कर्म किया और दुष्कर्म करके उसे जिंदा जला दिया। हालांकि एमएमएस बना करके इस बात की धमकी दी गई युवती के बहन को कि अगर उसके साथ वो नाजायज संबंध नहीं बनाती है तो उसके साथ भी कुछ ऐसा ही किया जाएगा। लेकिन युवती ने अपनी दम दिखाई, पिता को घर बुलाकर इसकी जानकारी दी और जानकारी मिलने के बाद में गांव वालों ने पंचायत बुलाकर इस मामले को रफा दफा करने की बात कही। कहा कि पंचायत इसकी सजा खुद देगा, लेकिन पंचायत से सजा ना मिलने पर युवती के पिता ने यह मामले को दर्ज कराया। हालांकि मुजफ्फर पुलिस कहना और एसटीपी कहना साफ तौर पर कहना है कि अब इस मामले में छानबीन किया जा रहा है। हालांकि महत्वपूर्ण विक्टिम, महत्वपूर्ण, जी हाँ, बहुत बड़ा खबर है कि महत्वपूर्ण इसमें आदमी जो है वो भी बैठा हुआ है और विक्टिम की खोज की जा रही है। हालांकि अभी तक किसी भी लोगों को गिरफ्तार नहीं किया गया है। पुलिस प्रशासन का यह कहना है कि बहुत जल्दी गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि मामले की संगीनता काफी हद तक है और इस मामले में थोड़ी बहुत जांच की जरूरत है। वहीं आज की एक और बड़ी खबर, बीजेपी ने उठाया जेडीयू के ऊपर बड़ा सवाल, कहा कि बिहार में क्या जंगल राज की वापसी हो गई है, क्या नीतीश कुमार से सत्ता संभलने वाला नहीं है, क्या विपक्ष क्या पक्ष, अब दोनों नीतीश कुमार को घेरने में लगे हुए हैं और पक्ष यह सवाल नीतीश कुमार से पूछ रहा है जब बीजेपी बड़ी भाई की भूमिका में है और कैबिनेट विस्तार से पहले ये बेहद बड़ा भूचाल मच गया है कि अब आखिरकार बिहार की राजनीति में क्या होगा। एक तरफ बीजेपी के नेता लगातार पूछ रहे हैं कि बिहार में आम जनता क्या सुरक्षित नहीं है, क्या आम जनता को प्रोटेक्शन नहीं दिया जा सकता, क्या आम जनता आज घरों से निकलने में असंतुष्ट महसूस क्यों कर रही है। लेकिन इस सभी मामले का हल एक ही है कि जब बीजेपी कुछ अच्छा करे। हालांकि आपको बता दें कि बीजेपी बचने वाली नहीं है। बीजेपी से नीतीश कुमार से सवाल पूछा है तेजस्वी यादव ने, कहा है कि जब मोदी जी आकर यह कहा करते थे चुनाव के टाइम कि महाराज यानी जंगल राज के युवराज एक तरफ हैं और एक तरफ सुशासन राज के युवराज नीतीश कुमार हैं, तो आज उसी सुशासन राज से पूछना चाहता हूं कि कहां गई उनके सुशासन की सरकार। आज रुपेश की हत्या हो जाती है, 48 घंटे बीत जाते हैं, लेकिन अपराधियों को अभी तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? क्या बिहार में लॉ एंड ऑर्डर का हत्या हो गया है? क्या लॉ एंड ऑर्डर नाम का कोई चीज बिहार के अंदर नहीं रह गया है? यह बेहद बड़ा सवाल नीतीश कुमार और बीजेपी से तेजस्वी यादव ने पूछा है। यह बेहद बड़ी खबर है। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी खबर की ओर। बिहार में संपूर्ण शराबबंदी के बीच में लगातार शराब की बिकने का सिलसिला जारी है। जिला में जी आपको बता दें कि जमीन के अंदर शराब कारोबारियों ने 10 फीट गहरी टैंक बनाकर शराब की भारी खेप को खपाने की कोशिश की, लेकिन पुलिस प्रशासन मिली भगत करके इस मामले को तीन साल तक लगातार चलाती रही। हालांकि आपको बता दें कि जानकारी मिली और इस बात को मीडिया में उछाला गया तो कई जगहों पर गिरफ्तारी भी की गई है। हालांकि आपको बता दें कि सरकार से यह बेहद बड़ा सवाल जो विपक्ष पूछ रहा है, पूछ रहा है विपक्ष कि थानेदार की मिली भगत से बिहार में आखिरकार शराब की बड़ी खेपों को कब तक उतारा जाएगा? बिहार में संपूर्ण शराबबंदी कानूनों को सही ढंग से लागू कब तक किया जाएगा? क्या बिहार के अंदर राजस्व की चोरी नहीं है तो क्या है जब बिहार के अंदर शराब बिक रहा है और नीतीश बाबू इस बात का दम भरे हैं कि शराब तो बिहार में बिक ही नहीं रहा है। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। नीतीश कुमार के इस्तीफे की मांग लगातार बिहार की जनता करने लगी है। जी हां, आपको बता दें कि बिहार की जनता ने नीतीश कुमार से अब इस्तीफा मांगने लगे हैं और बिहार की आम महिलाओं ने भी जी हां सुशासन सरकार के घर के सामने आंदोलन किया और चूड़ियां लेकर जी हाँ सुशासन सरकार के घर के सामने पहुंची और नीतीश कुमार से बोले कि यह चूड़ियों को नीतीश कुमार पहन लें क्योंकि इनकी हाथ की साइज की ये चूड़ियां हैं। रुपेश की हत्या जिस तरीके से बिहार के पटना में हुई, तो वही पूछना चाहते हैं आज कि बिहार में सुशासन की राज कायम क्यों नहीं हो पा रही है। सुशासन शब्द के निर्माता, चीफ एडिटर और बिहार में डबल इंजन की सरकार होने के बावजूद भी बिहार में सब कुछ ठीक क्यों नहीं चल रहा है? क्योंकि लोग लूट, हत्याएं, अपहरण और साथ ही साथ डकैती जैसे मामले आ रहे हैं, लेकिन आज बिहार की सरकार लोगों को यह क्यों नहीं बता पा रही है कि अब क्यों नहीं सरकार रोक लगा पा रही है। यानी अंकुश लगाने में सरकार की विफलता साफ तौर पर दिख रही है और सरकार कान में तेल डाले हुए सो रही है। सभी चीजों से बचना चाहती है नीतीश सरकार। नीतीश सरकार किसी भी सवालों का जवाब देना नहीं चाहती, क्योंकि एक तरफ विपक्ष घेर रहा है तो दूसरी ओर पक्ष के नेता ही उनके ऊपर बड़ा सवाल खड़े कर रहे हैं कि नीतीश कुमार जी अब आखिरकार सुशासन की सरकार का दम भरा करते थे, आज बिहार में रोज लूट और हत्याएं हो रही हैं, इसका जिम्मेवार कौन है? आज क्यों नहीं सभी चीजों पर अंकुश लगाया जा सकता? तो बेहद बड़ा सवाल है। आज के लिए इतना ही, हमारे साथ बने रहेगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।